मैं doctor Supriya Puranik, test tube baby consultant and practicing obstetric and gynaecology more than twenty years. आज इस वीडियो में हम जानेंगे स्तनपान के दौरान जब अपने निपल्स फ्लैट यानी कि सपाट रहते हैं या कभी उल्टे रहते हैं यानी कि रिट्रैक्टेड रहते हैं तो हमें स्तनपान कैसे करना है। प्रेगनेंसी के दौरान डॉक्टर हमें बहुत बार लैक्टेशनल कंसल्टेंट से बात करने के लिए कहते हैं या कभी प्रेगनेंसी के दौरान अपने डॉक्टर हमारी ब्रेस्ट की जांच करते हैं और ये जांच के दौरान डॉक्टर को पता चलता है निपल्स फ्लैट है या निपल उल्टे हैं यानी कि रिट्रैक्टेड है। जब निपल्स फ्लैट रहते हैं, रिट्रैक्टेड रहते हैं तो डॉक्टर आपको कुछ एक्सरसाइज देंगे और आपके निपल्स पहले से ही बाहर लाने की कोशिश करेंगे। इसके लिए डॉक्टर आपको निप्पल पुलर का भी इस्तेमाल करने के लिए कह सकते हैं। लेकिन मान लो प्रेगनेंसी के दौरान हमारा ध्यान हमारे निप्पल पे नहीं गया और हमारा निप्पल flat nipple है या उल्टा निप्पल है यानी कि रिट्रैक्टेड निप्पल है, तो हमें breastfeeding कैसे करवाना होता है? क्योंकि जब हमारा निप्पल उल्टा रहता है यानी कि रिट्रैक्टेड रहता है तो बेबी को स्तनपान के दौरान दिक्कत आती है, बेबी अच्छा सा चूस नहीं सकता और बेबी का पेट कम भरता है। तो हमारे निपल्स कैसे है ये जानने के लिए हमें एक छोटी सी टेस्ट करवानी होती है। मान लो हमें लगता है कि हमारे निपल्स छोटे हैं या सपाट है, तो आपको हल्के से धीरे से उंगलियों से निपल को टच करना है या निपल को दबाना है या हल्के से उसको रगड़ना है। जब स्पर्श करने से या रगड़ने से निपल उभर आते हैं तो ये परफेक्टली नॉर्मल निपल रहते हैं। इसको हम रिट्रैक्टाइल निपल और प्रोट्रैक्टेड निपल कहते हैं। तो जब हमें स्तनपान करना होता है तो हमें उंगलियों से उस स्पर्श करना होता है या धीरे से रगड़ना होता है, तो हमारे छोटे निपल या सपाट या फ्लैट निपल्स बाहर आ जाएंगे और आप बेबी को स्तनपान के लिए तब वो ब्रेस्ट ऑफर कर सकते हैं। अच्छे स्तनपान के लिए जैसे हमें मालूम है हमारे स्तनों का साइज भी निर्भर नहीं करता, स्तन चाहे छोटा हो या बड़ा हो, आप सक्सेसफुल breastfeeding कर सकते हो। इसके साथ ही निपल का साइज, निपल छोटा है या बड़ा है ये भी निर्भर नहीं करता। लेकिन रिट्रैक्टेड यानी कि उल्टा निपल जब रहता है तब स्तनपान करने में दिक्कतें आ सकती है। अभी हम जानेंगे हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा निपल रिट्रैक्टेड निपल है।
जब आप अपने निप्पल को छूने की कोशिश करते हो, स्पर्श करने की कोशिश करते हो या रगड़ने की कोशिश करते हो, तब उल्टा निप्पल जो रहता है वो ब्रेस्ट की स्तन की गहराई में और भी अंदर चला जाता है, तो इसको हम उल्टा या रिट्रैक्टेड निप्पल कहते हैं। जब हमारा निप्पल छोटा रहता है या फ्लैट रहता है, सपाट रहता है, तो फीडिंग करने के दौरान बेबी को पीने में इनिशियली दिक्कत आने के चांसेस रहते हैं जब अपना ब्रेस्ट पूरा भरा हुआ रहता है। इसीलिए जब छोटा निप्पल रहता है, फ्लैट रहता है, तो आपको फीडिंग से पहले अपने ब्रेस्ट से हल्के से प्रेस करके मिल्क को निकालना है और अपने ब्रेस्ट को नर्म करना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ब्रेस्ट या निप्पल का पोर्शन अपने बेबी के मुंह में चला जा सकता है, अपना स्तनपान अच्छा हो सकता है। अभी हम जानेंगे जब हमारा निप्पल उल्टा यानी कि रिट्रैक्टेड रहता है तो हमें बेबी को कैसे पिलाना है। जब निप्पल रिट्रैक्टेड रहता है तो ये निप्पल को हमें थोड़ी सी ट्रीटमेंट देनी है, यानी कि उपचार करने हैं। और ये उपचार एकदम सिंपल सा होता है। हमें बाजार से टेन एम एल की डिस्पोजेबल सीरिंज लानी है। जैसे कि ये टेन एम एल की डिस्पोजेबल सीरिंज मैंने लाई है। ये टेन एम एल की डिस्पोजेबल सीरिंज के दो पार्ट रहते हैं। ये सीरिंज है, ये इसका नोजल है, ये अंदर का जो ग्रीन रहता है ये अंदर का पिस्टन होता है जो रबर का पोर्शन रहता है। आपको ये दस एम एल की जो सीरिंज रहती है, प्लास्टिक की सीरिंज, उससे नोजल से कट करना है, यानी कि नोजल और थोड़ा सा ये सीरिंज का पोर्शन हमें कट करना है। कट करने के बाद आपको ये ऐसा दिखाई देगा कि ये नोजल जो रहता है, ये नोजल का पोर्शन कट हो गया है। फिर आपको ये पिस्टन को बाहर निकालना है। कटे हुए साइड से ये पिस्टन आपको अंदर डालना है। ये कटे हुए साइड से ये पिस्टन अंदर आ गया और ये जो फ्लैट सरफेस रहता है, ये फ्लैट सरफेस ये बाहर की तरफ आ गया और ये पिस्टन यहाँ है। समझ लीजिए अपने हाथ तलवों में ये सेंटर का पोर्शन जो है ये निप्पल है, ये निप्पल फ्लैट है या रिट्रैक्टेड है, तो आपको ये जो सीरिंज रहती है, ये उल्टी सीरिंज आपको यहाँ प्रेस करनी है ब्रेस्ट के ऊपर, ताकि अपना निप्पल अंदर जाए। और धीरे धीरे प्रेशर देके आपको पिस्टन को बाहर की तरफ खींचना है।
आप देख सकते हो अभी मेरे हाथ तलवियों की स्किन अंदर जाना शुरू कर दिया है, वैसे ही निपल बाहर आना शुरू हो जाएगा। तो ये प्रेशर आपको एक मिनट के लिए बनाया रखना है। एक मिनट के बाद आपको धीरे धीरे प्रेशर रिलीज करना है और ये सिरिंज को हटाना है। तो आप जानोगे, आप देख सकोगे कि रिट्रैक्टेड निप्पल थोड़ा बाहर आ जाता है, तो तुरंत वो आपको बेबी को स्तनपान के लिए देना है ताकि बेबी का स्तनपान आसानी से हो जाएगा। लेकिन स्तनपान के बाद आप नोटिस करोगे वो बाहर आया हुआ निप्पल वापस अंदर चला जाता है। इसीलिए ये प्रक्रिया आपको दिन में कई बार करनी है और हर फीड से पहले करनी है। धीरे धीरे वो निप्पल बाहर आना शुरू हो जाएगा और अपना ये रिट्रैक्टेड निप्पल का प्रॉब्लम परमानेंटली क्योर हो सकता है। तो आज इस वीडियो में हमने जान लिया जब हमारा निप्पल रिट्रैक्टेड रहता है या फ्लैट रहता है तो हमें स्तनपान कैसे कराना है। इसके बारे में आपके कोई प्रश्न रहेंगे तो हमें जरूर लिखिए और हमारे ये pregnancy, gynaec, infertility, I V F related video जरूर देखते रहिए। धन्यवाद।